हेलो स्टूडेंट्स, अब काफी ऐसे डिफेंस एस्पिरेंट्स हैं जो अपनी जैसे ही प्रिपरेशन शुरू करते हैं medicals को लेकर काफी परेशान रहते हैं। सर हमें बचपन में चोट लग गई थी, सर मुझे 10 साल पहले ये हुआ था, सर मेरा एक साल पहले फ्रैक्चर हुआ था, क्या सर मुझे परमानेंटली रिजेक्ट तो नहीं कर देंगे? सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग ये ध्यान रखिए कि चाहे आपने कोई भी पहले सर्जरी कराई है, ठीक है, अगर आप इस टाइम परमानेंटली क्योर कर चुके हैं, रिकवर कर चुके हैं, तो आपको रिजेक्शन के बारे में सोचना भी नहीं है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी ऐसा डिजीज या डिसऑर्डर है जो क्योरेबल है, उसमें भी आपको नहीं सोचना है, ठीक। बट फिर भी यहां पर कुछ ऐसे डिजीज डिसऑर्डर्स आ जाते हैं जहां पर आपको Permanent Rejection दे दिया जाता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ टॉप फाइव ऐसे डिजीज और डिसऑर्डर के बारे में डिस्कशन करूंगा जहां पर आपको Permanent Rejection SSB इंटरव्यू में दिया जाएगा। यहां पर सबसे पहले आता है एक्स्ट्रा फिंगर। अगर आपके कोई भी एक्स्ट्रा टो है, ओके, और या एक्स्ट्रा फिंगर है तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक। तो और अगर लेमैन टर्म्स में मैं आपको बताऊं, अगर आपको पैरों में या हाथों में कोई भी एक्स्ट्रा उंगली है आपके, तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि डिफेंस फोर्सेस में ये अलाउड नहीं है, ठीक। सो फर्स्ट ये काफी कॉमन पाया जाता है, काफी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो प्रिपरेशन भी करते हैं, but let me tell you that in case you have got this extra finger, you will not be selected. Clear? Second यहां पर आता है हाइट रिलेटेड कोई भी इशू। अगर आपकी हाइट जितनी भी रिक्वायर्ड लिमिट है उससे कम है, तब आपके पास कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। सिमिलरली कुछ ब्रांच स्पेसिफिक भी हाइट की रिक्वायरमेंट है, जैसे फ्लाइंग ब्रांच में आपकी सिटिंग हाइट जो है, वहां पर आप लोगों की थाई लेंथ, इन्हें भी एक्सक्लूसिवली स्पेसिफिकली मेजर किया जाता है। So in this situation if your height is less than the required limit और जो कुछ एक्सक्लूसिव स्पेसिफिकेशंस मांगी गई हैं अगर उनसे एक्सीड भी कर रहा है तो आपको रिजेक्शन मिलेगा, ठीक। तो सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि एक्स्ट्रा टो या एक्स्ट्रा फिंगर, उसी के साथ साथ हाइट रिलेटेड अगर आप जो भी स्पेसिफिकेशन है उसमें नहीं आते, then also you will be rejected. Clear?
Next comes any spinal cord deformity, और उसके साथ साथ स्पाइनल कॉर्ड डिफॉर्मिटी के जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिए हैं, whether it is kyphosis, okay, scoliosis और लॉर्डोसिस। इसी के साथ साथ अगर आपको कोई बोन डिफॉर्मिटी भी है तब भी आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्लियर? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि किसी भी प्रकार से अगर कोई ऐसा आपको डिसऑर्डर है जिसमें आपका जो रूटीनल वर्क है, रूटीनल एक्टिविटीज है, वो आप नहीं कर पाते, वहां पर आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है। क्लियर? और ये सभी Permanent Rejection क्यों बोले जाते हैं? क्योंकि यूजुअली ये सिक्स वीक्स में क्योरेबल नहीं होते और आप रिकवर नहीं कर सकते। Okay, next comes colour blindness. तो कलर परसेप्शन के भी स्पेसिफिक लेवल्स हैं, ठीक है, जैसे फ्लाइंग ब्रांच में सी पी टू, ठीक है, उसके अलावा नॉन टेक एंट्रीज में कलर परसेप्शन थ्री लेवल तक आपको अलाउ किया जाता है। अगर आपके कलर परसेप्शन लेवल, जो एक बेसिक, एक आम भाषा में जिन्हें हम कलर ब्लाइंडनेस लेवल बोलते हैं, अगर उसके बियॉन्ड है तब आपको परमानेंटली रिजेक्ट कर दिया जाएगा। वहां पर किसी भी तरीके से कोई भी क्योर नहीं है। आप देखते हैं कि वहां पर, अ, डिफेंस में आईसाइट जो है उसे तो क्यूरेबल, क्योंकि वहां लेसिक ऑपरेशंस जो हैं वो भी अलाउड है, but in case of colour blindness if it is beyond the acceptance level of perception then you will be rejected. Okay, और फिफ्थ यहां पर अगर आपको कोई भी ऐसा क्रॉनिक डिजीज है, एग्जाम्पल एस्मा, उस स्थिति में भी आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्लियर? तो बेसिक आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप जो भी अपना medicals के लिए पहले जा रहे हैं, प्लीज SSB जाने से पहले एक अपना बेसिक मेडिकल चेकअप करा लीजिए, ठीक, जिसमें आपके चेस्ट एक्सरेज और जो बेसिक आप लोगों को रिजेक्शंस के लिए कुछ पैरामीटर्स बताए गए हैं जिन्हें आप चेक करा सकें। Okay, moreover these were the five most important and most common points of permanent rejection found in defence aspirants. तो आप लोग अब ध्यान रखिए कि अगर आपको ये जो अभी पांच मैंने आपको बताया इनमें से कोई भी डिजीज डिसऑर्डर नहीं है, प्लीज आप डेली अपना जो फिटनेस है उसे मेंटेन करें। Okay, make sure that at least one hour of daily exercise is part of your daily routine. Clear? तो आर्म्ड फोर्सेस में जाना है तो फिट रहना बहुत जरूरी है। I hope all of you would have liked this. इसी के साथ साथ मैं आप लोगों के लिए और भी फॉलो अप videos लेकर आऊंगा, जिसमें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन सी ऐसी डिजीज या डिसऑर्डर हैं या सर्जरीज हैं जिन्हें कराने के बाद आपको रिजेक्शन के बारे में परेशान नहीं होना है। क्लियर?
इसके अलावा अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं, ठीक है, आपका और कोई डिजीज डिसऑर्डर है, तो प्लीज इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए and I will answer all your queries. So thank you very much. जय हिंद।